नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ दिनेश कुमार। महाराष्ट्र की राजनीति इन दिनों चर्चा का केंद्र बनी हुई है, क्योंकि महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी गठबंधन की जो मजबूती इस लोकसभा चुनाव में निकल करके सामने आई है, वो कहीं ना कहीं महायुति गठबंधन पर भारी पड़ती हुई नजर आ रही है। दर्शकों, पहले आपको महाविकास अघाड़ी और महायुति गठबंधन के बीच का अंतर समझाते हैं। महाविकास अघाड़ी में uddhav thackeray का गुट, इसके साथ साथ शरद पवार का गुट और कांग्रेस पार्टी शामिल है, जबकि महायुति गठबंधन में eknath shinde गुट, अजित पवार गुट और भारतीय जनता पार्टी शामिल है। इस लोकसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी को 13 लोकसभा सीटों पर महाराष्ट्र में जीत हासिल हुई, सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी बनकर उभरी है। और इसके साथ साथ eknath shinde की पार्टी को यहां पर 7 लोकसभा सीटों पर जीत हासिल होती है, तो वहीं uddhav thackeray की पार्टी को 10 लोकसभा सीटों पर जीत हासिल होती है। शरद पवार की पार्टी भी बेहतरीन प्रदर्शन करती हुई नजर आती है, लेकिन लगातार शरद यहां पर अजित पवार हो या फिर eknath shinde हो, उनकी तरफ से NDA सरकार में ये मांग की जा रही थी कि यहां से एक एक कैबिनेट मंत्रालय इन दोनों गुटों को दिया जाए और एक एक राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार बनाया जाए। लेकिन यहां सिर्फ बात राज्य मंत्री तक सिमट कर रह जाती है। इस बात से नाराज यहां पर तमाम राजनीतिक दल, जिसमें eknath shinde और अजित पवार गुट, जो कि भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी दल के रूप में महाराष्ट्र में इस वक्त सरकार चला रहे हैं, वो खफा है, नाराज है, अपने अपने दल के गुट के विधायकों की बैठकें बुला रहे हैं। आगामी दिनों में बड़ा फैसला हो सकता है। uddhav thackeray का यह कहना है कि eknath shinde गुट के कई सांसदों के हमारे साथ संपर्क हैं और आगामी वक्त में वो सांसद हमारे गुट में शामिल हो सकते हैं। इसके साथ साथ अजित पवार गुट के पास महज एक सांसद है और अजीत गुट भी शरद पवार की फिर से शरण में आ सकता है। यानी कि महाराष्ट्र का सियासी समीकरण साधने के लिए बीजेपी के पास कोई ठोस रणनीति नहीं है। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी, उसके साथ साथ uddhav thackeray की यहाँ पर shivsena और इसके साथ साथ शरद पवार की पार्टी, जो तीनों पार्टियां मजबूती के साथ महाराष्ट्र में उभर करके आई हैं, तो विधानसभा चुनाव में बड़ा फेरबदल देखने को मिल सकता है, क्योंकि 3 महीने के बाद महाराष्ट्र में विधानसभा के चुनाव होने हैं और यदि इन विधानसभा चुनाव में बीजेपी को झटका लगा तो वाकई में महाविकास अघाड़ी गठबंधन 2019 के बाद का जो घटनाक्रम घटित हुआ, यानी कि वर्ष 2020 में जो घटनाक्रम घटित हुआ, उसी बिना पर आ जाएगा और uddhav thackeray eknath shinde को लेकर के यहाँ पर सरकार बनाने के लिए कांग्रेस पार्टी के साथ मिलकर और शरद पवार के साथ मिलकर अपना पूरा अमली जामा यहाँ पर पूरा राजनीतिक जाल बिछाते हुए नजर आ सकते हैं। ऐसे में देखना यह होगा कि महाराष्ट्र में इन सहयोगियों की नाराजगी का कोई समाधान निकाला जाएगा या फिर बीजेपी महाराष्ट्र से अपनी सत्ता को गंवाकर इसका खामियाजा उठाएगी। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।